हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, अगर आपके घर पर फ्री वाला DTH लगा हुआ है और आपको इस प्रकार से problem देखने को मिल रहा है no signal का, आपने अपने डिश एंटीना को बहुत घुमाया लेकिन signal नहीं आता है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको एक छोटा सा तरीका बताने वाला हूं जिससे कि आप signal को ला सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। अगर ऐसा कभी problem आता है no signal का और आपने डिश को घुमाया लेकिन signal नहीं आता है, तो दोस्तों आपको अपने DTH का रिमोट लेना है और आपको अपने DTH के रिमोट से इसका जो मेनू वाला बटन होता है दबा देना है इस प्रकार से। आप जैसे ही मेनू वाला बटन दबाएंगे तो दोस्तों आपको इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा हुआ है टीवी चैनल, सेकंड में रेडियो चैनल और तीसरे नंबर पर प्रोग्राम सेटअप। तो दोस्तों आपको ओके के नीचे वाला बटन जो है दबाकर इस प्रकार से प्रोग्राम सेटअप वाले ऑप्शन पर आ जाना है और आपको रिमोट का ओके बटन फिर से दबा देना है। अब दोस्तों आपको फिर से इस प्रकार से एक ऑप्शन दिखाई देगा, सबसे ऊपर add new program, second number पर एडिट एलएनबी फ्रीक्वेंसी और तीसरे नंबर पर पैरामीटर सेटअप। तो दोस्तों आपको जाना है इस बटन को दबाकर तीसरे नंबर पर पैरामीटर सेटअप पर और आपको रिमोट का ओके बटन दबा देना है इस प्रकार से। अब दोस्तों होता क्या है कि कभी अगर आपका जो टीपी है, ट्रांसफ़र फ्रीक्वेंसी है, सिंबल रेट है, पॉलिटी है या फिर आपका एलएनबी फ्रीक्वेंसी है, अगर एक डिजिट भी चेंज हो जाएगा तो आप डिश को कितना भी घुमाएंगे लेकिन दोस्तों आपका signal नहीं आएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आपको टीपी पर आपको ऐड करना है डबल वन जीरो नब्बे। इसके बाद जो डिश स्विच का ऑप्शन है, तो दोस्तों आप इसे L N B one, L N B two, L N B three या फिर आप फोर या फिर ऑफ कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं। अब दोस्तों आपको इस बटन को दबाकर आगे बढ़ जाना है और जो आपका सिंबल रेट है, तो दोस्तों आपको सिंबल रेट में टू नाइन फाइव डबल जीरो ही रखना है, मतलब कि आपको उनतीस पाँच सौ ही रखना है। तो आपको इस प्रकार से टीपी जो है ट्रांसफ़र फ्रीक्वेंसी में ग्यारह जीरो नब्बे डाल देना है, सिंबल रेट में आपको उनतीस पाँच सौ कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको फिर से आगे बढ़ना है इस प्रकार से। और जो पोलिटी है, अगर पोलिटी आपको इस प्रकार से एच है, एच का मतलब होता है हॉरिजॉन्टल, तो आपको इसे इस बटन को दबाकर इसे चेंज करके आपको भी कर देना है, मतलब कि वर्टिकल। इसके बाद दोस्तों आपको फिर से आगे बढ़ जाना है और अगर आपका ये जो बाईस के है अगर ऑन है इस प्रकार से, तो आपको इस बटन को दबाकर इसे ऑफ कर देना है। इसके बाद आपको जाना होगा सबसे ऊपर जो आपका एल एन बी फ्रिक्वेंसी का ऑप्शन है उस पर आपको जाना है इस प्रकार से। अब आपको यहाँ क्या करना है, तो जो आपका एल एन बी फ्रिक्वेंसी है तो आपको यहाँ zero nine seven five zero आपको ऐड कर देना है। और इसके बाद दोस्तों आपको सेकंड नंबर पर या तो आप one zero six double zero कर दीजिए या फिर दोस्तों आप इसे भी चेंज करके zero nine seven five zero कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख लीजिए इस प्रकार से आपको इतना जो इसका टीपी वगैरह है आपको इस प्रकार से रखना है। इसके बाद आपको इतना करने के बाद जो रिमोट का ओके बटन है तो आपको प्रेस करना है। इस प्रकार से दोस्तों आपका ओके और कैंसिल का ऑप्शन आएगा, तो आपको कैंसिल में नहीं जाना है, आपको ओके कर देना है। तो हम इसे ओके बटन दबाकर इस प्रकार से सेव कर देंगे। और अब दोस्तों हम बैक होकर देखेंगे कि हमारा जो signal है तो आया कि नहीं। अगर इसके बाद भी signal नहीं आता है तब दोस्तों आपको इस टीपी को ऐड करके जो टीपी आपने डाला हुआ है तो आपको अपने डिश एंटीना को घुमाना है। तो अब दोस्तों हम टोटल बैक हो जाते हैं और जो इसका signal का बटन है तो दोस्तों हम एक बार प्रेस कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यह टीपी जो है ऐड करने पर हमारा जो signal क्वालिटी है 85% के लगभग आ चुका है। अब हम कोई और चैनल जो है तो लगा कर देखेंगे। अभी दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा जो चैनल है तो चालू हो चुका है और हमारा signal भी आ चुका है। अगर दोस्तों आपका signal आ जाता है लेकिन आपका चैनल वगैरह कुछ भी नहीं आता है तो फिर आपको क्या करना है, तो आपको अपने सेटअप बॉक्स को प्रोग्राम सेटअप पर जाकर एक बार आपको ऑटो स्कैन कर देना है और आपके जितने भी DTH के चैनल हैं तो दोस्तों आपके आ जाएंगे। अगर कभी दोस्तों ऐसा problem आता है तो आपको जो टीपी मैंने बताया है आपको ऐड करके इसके बाद आपका signal अगर आता है तो ठीक है, अगर नहीं आता है तो उसी टीपी पर आपको अपने डिश एंटीना को घुमाना है। और अगर दोस्तों आपका signal आ जाता है तो आपको रिमोट का ओके बटन प्रेस कर देना है उसे सेव करने के बाद, और आपको इस प्रकार से ऑटो स्कैन कर देना है। इससे आपका जो problem है तो सॉल्व हो सकता है। अगर दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।